जय हिंद सभी फौजी भाइयों का हार्दिक स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Army Wallah पे। जितने भी दोस्त इंडियन आर्मी की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण प्रैक्टिस सेशन चल रहा है, तो आप लोग जुड़ जाएगा। सेशन को लाइक शेयर करिए। अभी तक हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों आज जो हमारा प्रैक्टिस सेशन है, जो पेपर हमारा सिलचर का है, तो आप लोग पूरा वीडियो में बने रहिएगा। वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक शेयर भी करिएगा। क्वेश्चन नंबर वन है आपके स्क्रीन पे, आप लोग इसका आंसर करेंगे कि चुनाव लोकसभा अध्यक्ष के चुनाव की तिथि किसके द्वारा निर्धारित की जाती है? किसके द्वारा निर्धारित की जाती है? राष्ट्रपति, संसद के दोनों सदस्यों द्वारा या लोकसभा के सदस्य द्वारा या प्रधानमंत्री के द्वारा? तो राइट आंसर दोस्तों बनेगा राष्ट्रपति के द्वारा। जो क्या होता है, लोकसभा के अध्यक्ष के चुनाव की तिथि को निर्धारित किया जाता है। ऑप्शन ए करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों है क्वेश्चन नंबर दो। क्वेश्चन नंबर दो है कि प्रथम अफीम युद्ध के बाद की संधि का नाम क्या है? प्रथम अफीम युद्ध के संधि बाद के संधि का नाम क्या है? कोहट संधि, पैकिंग संधि, नियत नानजिंग संधि या फिर नानजिंग संधि। तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन डी नानजिंग संधि आपको राइट आंसर होगा। या दोस्तों हमने पिछले भी प्रैक्टिस में करवाए हैं, दूसरे पेपर में भी आ चुका, तो आपके लिए भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों है। क्वेश्चन नंबर तीन, क्वेश्चन नंबर तीन है दोस्तों कि क्रिप्स मिशन भारत में किस प्रधानमंत्री ने भेजा था? यह भी आपके एक प्रैक्टिस प्रैक्टिस सेशन में करवा चुके हैं, तो ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों है कि क्रिप्स मिशन भारत में किस प्रधानमंत्री ने भेजा था? तो राइट आंसर बनेगा आपका Winston Churchill, option C correct answer बनेगा। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर दोस्तों फोर है, इसका आंसर करना है कि बियॉन्ड दी ड्रीम गर्ल्स किस अभिनेत्री की जीवनी है? आपको इसका आंसर करना है क्वेश्चन नंबर चार। क्वेश्चन नंबर चार का दोस्तों क्या आंसर होगा? क्वेश्चन नंबर चार का राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर होगा Hema Malini, option A correct answer होगा। बियॉन्ड दी ड्रीम गर्ल्स किस अभिनेत्री जीवन की अभिनेत्री है? तो किसकी है? हेमा मालिनी की। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पाँच। क्वेश्चन नंबर पाँच है कि पहली बार ट्रेन, पहली भारतीय ट्रेन जिसने मुंबई से थाने तक की कितनी दूरी तय की थी? मुंबई से जो कि थाने तक जो पहली बार ट्रेन चली थी उसने कितनी दूरी तय की थी? ऑप्शन ए है पचास, दो, दो किलोमीटर, दस किलोमीटर या फिर चौंतीस किलोमीटर। सभी को पता होगा ऑप्शन डी करेक्ट आंसर होगा, चौंतीस किलोमीटर की दूरी तय की थी जो पहली बार भारत में रेल चली थी। कहाँ से? मुंबई से थाने तक। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आपका सिक्स। क्वेश्चन नंबर सिक्स है कि निम्नलिखित में से कौन सा शहर विख्यात औद्योगिक शहर नहीं है? औद्योगिक शहर नहीं है। करेक्ट आंसर क्या होगा? आप लोग इसका आंसर करें। क्वेश्चन नंबर वन है Kanpur, B Allahabad, C Jamshedpur, D आपका मुंबई। तो राइट आंसर होगा option, option B correct answer होगा, इलाहाबाद आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आपका सात। क्वेश्चन नंबर सात है कि प्रथम परमाणु बम का विस्फोट किस वर्ष हुआ था? प्रथम परमाणु बम का विस्फोट किस वर्ष हुआ था? उन्नीस सौ पैंतालीस, उन्नीस सौ छियालीस, उन्नीस सौ सैंतालीस या उन्नीस सौ अड़तालीस में? उन्नीस सौ अड़तालीस में। तो राइट आंसर होगा छः अगस्त, छः अगस्त आपका उन्नीस सौ, उन्नीस सौ पैंतालीस में दोस्तों आपका प्रथम जो कि परमाणु विस्फोट हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आठ। क्वेश्चन नंबर आठ है कि सिपाही मंगल पांडे किस बटालियन के सैनिक थे? Royal Gorkha rifles, Carnatic infantry, आपका Sikh regiment sixty thirty six Sikh regiment आपको, और आपका ऑप्शन डी है चौंतीसवीं battalion Bengal native infantry native infantry. तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन डी। आपका क्या था? चौंतीसवीं बंगाल नेटिव इन्फेंट्री के जो कि क्या थे? सिपाही थे। आपको याद रखना ऑप्शन डी आपका करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर आपका नौ, क्वेश्चन नंबर है कि मैच फिक्सिंग कलंक किस खेल से संबंधित है? मैच फिक्सिंग कलंक किस खेल से संबंधित है? फुटबॉल, वॉलीबॉल, क्रिकेट या फिर हॉकी? या फिर हॉकी। तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन सी क्रिकेट, जो कि क्रिकेट से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर दस है, क्वेश्चन नंबर दस है कि भारत में कितने साल के अंतराल में जनगणना का आयोजन किया जाता है? जनगणना का आयोजन किया जाता है बारह साल, छः साल, दस साल या फिर छः साल। यहाँ पे डबल हो गया है। तो दोस्तों क्या होगा राइट आंसर? दस साल के अंतराल में जो कि आपका जनगणना जो कि आयोजन किया जाता है। क्वेश्चन नंबर आपका है दस ग्यारह, क्वेश्चन नंबर ग्यारह की शून्य काल क्या है? शून्य काल क्या है? आपको इसका आंसर करना है। शून्य काल क्या है? बिस्तर से उठने का समय, सोने का समय या सुबह के एक बजे, या फिर आपका ऑप्शन डी संसद में प्रश्नकाल के बाद का समय। तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन डी संसद में प्रश्नकाल के बाद के समय को क्या कहता है? शून्यकाल कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर बारह है कि भारत का राष्ट्रीय फूल क्या है? सभी को पता होगा, गुलाब, सूर्यमुखी, गेंदा या फिर कमल। तो राइट आंसर बनेगा आपका कमल, आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी कमल आपका करेक्ट आंसर बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आपका तेरह, क्वेश्चन नंबर तेरह है कि चंगेज खान ने, चंगेज खां के किसने स्थापना की थी? चंगेज खां ने किसकी स्थापना की थी? आपको इसका आंसर करना है क्वेश्चन नंबर तेरह का। क्वेश्चन नंबर तेरह का क्या राइट आंसर होगा? चंगेज खान ने किसकी, जो कि किसकी स्थापना की थी? तो राइट आंसर क्या होगा? मंगोल साम्राज्य की। ऑप्शन सी करेक्ट आंसर बनेगा। मंगोल साम्राज्य की जो कि किसने की थी? तो चंगेज खान ने जो कि स्थापना की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आपका चौदह, क्वेश्चन नंबर चौदह की संयुक्त भारत संयुक्त राष्ट्र का सदस्य कब बना था? भारत संयुक्त राष्ट्र का सदस्य कब बना था? कब बना था? तो करेक्ट आंसर क्या होगा? आपका राइट आंसर होगा छब्बीस सौ पैंतालीस को क्या बना था? उन्नीस सौ पैंतालीस को दोस्तों क्या बना था? जो कि आपका भारत संयुक्त राष्ट्र का जो कि सदस्य बना था। तो राइट आंसर क्या बनेगा? उन्नीस सौ पैंतालीस आपका, इसमें से कोई नहीं, तो आपका राइट आंसर क्या होगा? आप लोग यहाँ पे देखेंगे उन्नीस सौ पैंतालीस यानी कि इनमें से कोई नहीं है आपका ऑप्शन ई यहाँ पे ऐड कर लेंगे, इनमें से कोई नहीं। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पे है पंद्रह। क्वेश्चन नंबर पंद्रह की अपने दक्कन अभियान के दौरान अलाउद्दीन खिलजी खिलजी ने की सेना के कमांडर कौन थे? सेना के कमांडर कौन था? आपको बताना है इसका आंसर कि अपने दक्कन अभियान के दौरान अलाउद्दीन खिलजी की सेना के कमांडर कौन थे? कौन थे? उगुल खां, उलुग खां, नुसरत खां, मलिक काफूर या फिर एलोन मुल्तानी मुल्क मुल्तानी। आपको राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी मुल्क, जो कि आपका मलिक काफूर जो कि क्या था?
सेना कमांडर था। अगर आपसे यहाँ पे जो कि आपका मलिक काफूर की जगह आपका हज़ार दिनारी होता तो भी आपको वहाँ पे जो कि आपका राइट होता है। यहाँ इसका जो कि उपनाम क्या था, हज़ार दिनारी, क्योंकि ये हज़ार दिनार से खरीदा हुआ था। किसने खरीदा था? अलाउद्दीन खिलजी ने जो कि इसको खरीदा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन आपका क्वेश्चन नंबर सोलह कि किसी रोग के प्रतिरोध हमारे शरीर की प्रतिरोधकता को क्या करते हैं? किसी रोग के प्रति हमारे शरीर की प्रतिरोधकता को क्या कहते हैं? प्रतिरक्षा, अतिशयोक्ति कोशिका संरचना, अतिरिक्तता या फिर इनमें से कोई नहीं, या इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन ए प्रतिरक्षा। प्रतिरक्षा कहते हैं, प्रतिरोधकता को प्रतिरक्षा कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी वस्तु की उछाल निर्भर करता है। किसी वस्तु की उछाल किस पर निर्भर करता है? किसी वस्तु का द्रव्यमान कि कितनी गहराई में उस वस्तु को डुबोया गया है। ऑप्शन सी है वस्तु का आकार क्या है। ऑप्शन डी उस वस्तु के द्वारा विस्थापित तरल का द्रव्यमान। तो राइट आंसर बनेगा किसी वस्तु का द्रव्यमान, ऑप्शन ए करेक्ट आंसर बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर आपका अठारह कि जब वर्षा के पानी का पीएच मान डैश से कम हो जाता है तो वह अम्ल वर्षा कहलाती है। किससे कम हो जाता है? दो अम्ल वर्षा कहलाती है। तो करेक्ट आंसर क्या बनेगा? ऑप्शन सी पाँच आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर उन्नीस, किस माध्यम में, किस माध्यम में प्रकाश की गति अधिकतम होती है? किस जो कि माध्यम में प्रकाश की गति अधिकतम होती है? पानी में, स्टील में, वैक्यूम में या फिर प्लास्टिक में। तो राइट आंसर बनेगा वैक्यूम, यानी कि आपका निर्वात। निर्वात आपका राइट आंसर बनेगा। निर्वात आपका यहाँ पे राइट आंसर बनेगा। यहाँ पे आपका क्या दिया है? वैक्यूम दिया है। तो किसमें है? निर्वात में, जो कि अधिकतम होती है, सभी को पता होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आपका बीस की भौतिक विज्ञान के अनुसार निम्नलिखित में से अधिक लचीला कौन सा पदार्थ है? इनमें से आपको बताना है कौन सा सबसे लचीला पदार्थ है, रबर, स्टील, कांच या फिर प्लास्टिक। तो राइट आंसर बनेगा आपका स्टील, जो कि राइट आंसर होगा ऑप्शन बी करेक्ट आंसर बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पे कि इंसान के कान के लिए कितना डेसिबल का ध्वनि दर्दनाक होता है? दर्दनाक होता है। तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन जो कि आपका बी नब्बे, यानी कि पचासी तक सुन सकता है, इससे ज़्यादा की ध्वनि जो क्या होगी इसके लिए दर्दनाक होगी। तो यानी कि आपका ऑप्शन यहाँ पे राइट आंसर होगा ऑप्शन बी करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पे बाईस की नवजात शिशु की नब्ज प्रति दर मिनट होती है, जो कि आपको इसका आंसर करना है। नवजात शिशु की नब्ज दर प्रति मिनट होती है तो क्या होती है? 120 से 160 मिनट प्रति मिनट होती है, 120 से 160 प्रति मिनट होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आपका तेईस है, एक हार्स पावर कितने वाट के बराबर होता है? एक हार्स पावर कितने वाट के बराबर होता है? सभी को पता होगा सात सौ छियालीस आपका करेक्ट आंसर बनेगा। क्वेश्चन नंबर नौ पच्चीस है। क्वेश्चन नंबर पच्चीस की जीवाश्म ईंधन किसके किससे बनता है, यानी कि जीवाश्म ईंधन किससे बनता है? चारकोल से, समुद्र के पानी से, अल्कोहल से या पौधों और जानवरों के विघटन से। राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, पौधों और जानवरों के विघटन से। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पे है छब्बीस की धातु बिजली के अच्छे सुचालक होते हैं क्यों? धातु बिजली के अच्छे सुचालक होते हैं क्यों? राइट आंसर क्या होगा इसमें? क्वेश्चन नंबर छब्बीस का राइट आंसर आप लोग क्या करेंगे? क्वेश्चन नंबर छब्बीस आपके स्क्रीन पे, तो दोस्तों क्या होता है? ऑप्शन बी करेक्ट आंसर होगा, उनमें इलेक्ट्रॉन बाधित बाधित नहीं होते हैं। क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, आपको इसका आंसर करना, अग्निशमक में कौन सी गैस का उपयोग किया जाता है? अग्निशमक में गैस का कौन सी गैस का उपयोग किया जाता है? राइट आंसर होगा carbon dioxide, option B right answer होगा। क्वेश्चन नंबर आपका है अट्ठाईस, क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, किसी चुंबक में चुंबकीय गुण को खत्म करने के लिए निम्न में से किसको अपनाया जाता है? ठंड करना, पानी में रखना, चुंबक पर हथौड़ा मारना या फिर लोहे के संपर्क में आना। तो राइट आंसर क्या होगा? हथौड़े से पीट कर दोस्तों क्या किया जाता है इसको चुंबकीय पर, चुंबक पर हथौड़ा मारकर, जो कि क्या होगा आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आपका उनतीस कि एक न्यूट्रल एटम में इलेक्ट्रॉन की संख्या डैश की संख्या के बराबर होती है। डैश की संख्या के बराबर होती है दोस्तों किसकी संख्या के बराबर होती है? प्रोटॉन की संख्या के बराबर होती है। ऑप्शन सी करेक्ट आंसर होगा, प्रोटॉन की आपकी राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर आपका तीस होमवर्क के लिए क्वेश्चन है। होमवर्क के लिए अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिएगा। चलिए फिर मिलते हैं आपको नेक्स्ट सेक्शन में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।